दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम Bihar के टॉप बड़ी न्यूज को देखेंगे। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और साथ ही हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कि आप Bihar के किस जिले में रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली और बड़ी खबर से। Bihar में अडानी ग्रुप 1400 करोड़ के निवेश से खोलेगी सीमेंट फैक्ट्री, मिलेगा रोजगार। Bihar में देश का प्रमुख औद्योगिक घराना अडानी ग्रुप सीमेंट फैक्ट्री स्थापित करेगा। nawada के वारसलीगंज में Adani group Ambuja cement limited के माध्यम से 1400 करोड़ रुपए का निवेश करेगा। इसके लिए अंबुजा कंपनी की ओर से राज्य सरकार को निवेश प्रस्ताव दिया गया था। इस प्रस्ताव की मंजूरी प्रदान करते हुए उद्योग विभाग के तहत संचालित Bihar औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकार ने भूमि का भी आवंटन कर दिया है। nawada के वारसलीगंज स्थित इंडस्ट्रियल एरिया में करीब 70 एकड़ भूमि सीमेंट फैक्ट्री के लिए आवंटित की गई है। इस फैक्ट्री के माध्यम से करीब 2000 लोगों को प्रत्यक्ष रूप से रोजगार मिलेगा, वहीं अप्रत्यक्ष रूप से 5000 लोगों को रोजगार मिलेगा। बियाडा के आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि अडानी ग्रुप के निवेश प्रस्ताव के क्रियान्वित होने से बड़े कंपनियों द्वारा Bihar में निवेश का रास्ता खुलेगा। Bihar में यह भ्रम बना हुआ था कि कंपनियां आने की इच्छुक नहीं होती है, जबकि ऐसा नहीं है। राज्य में निवेश के अनुकूल वातावरण औद्योगिक घरानों को आकर्षित कर रहा है। बड़ी खबर में देखिए, नीतीश कुमार बोले सुप्रीम कोर्ट करेगा आनंद मोहन का फैसला। आगामी लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर विपक्षी एकता की मुहिम को आगे बढ़ाने Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने मंगलवार को भुवनेश्वर में सीएम नवीन पटनायक से मुलाकात की। नवीन पटनायक से मुलाकात के बाद पत्रकारों से बातचीत करते हुए सीएम नीतीश ने पूर्व सांसद आनंद मोहन से जुड़े एक सवाल का जवाब देते हुए कहा कि किसी को भी सजा होती है तो उसकी रिहाई भी होती है, अच्छा बर्ताव देखकर उसे छोड़ा भी जाता है। सिर्फ आनंद मोहन को लेकर क्यों सोचते हैं, पूरे देश के केस उठाकर देखिए, उनका मामला कोर्ट में है और सुप्रीम कोर्ट ही उनका फैसला करेगा। जानकारी के लिए बता दें कि आनंद मोहन के समय से पहले रिहाई पर सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र और Bihar सरकार को नोटिस जारी किया है। अदालत ने जवाब दाखिल करने के लिए दो हफ्ते का समय दिया है। आनंद मोहन की रिहाई के खिलाफ दिवंगत अधिकारी जी कृष्णैया की पत्नी उमा कृष्णैया ने याचिका दायर की थी। न्यायमूर्ति सूर्यकांत और न्यायमूर्ति जेके माहेश्वरी की पीठ ने याचिका पर केंद्रीय गृह मंत्रालय, Bihar सरकार और आनंद मोहन को नोटिस जारी किया है। पीठ ने कहा कि वह याचिका पर नोटिस जारी कर रही है। Bihar में नई शिक्षक नियुक्ति नियमावली नहीं बदलेगी, शिक्षा मंत्री ने सरकार का स्टैंड क्लियर किया। Bihar में नए शिक्षक नियुक्ति नियमावली में कोई बदलाव और संशोधन नहीं होगा। शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर ने स्पष्ट कहा है कि नई नियमावली रोजगार पैदा करने वाली है, इसका विरोध करने वाले रोजगार के खिलाफ है। उन्होंने विरोध में खड़े संगठनों से समर्थन की अपील की है।
सरकार ने हाल ही में एक दशमलव अठहत्तर लाख शिक्षकों की नियुक्ति की मंजूरी दी है। यह नियुक्ति नई नियमावली के तहत होगी, जिसका विरोध शिक्षक अभ्यर्थी और नियोजित शिक्षक कर रहे हैं। इस पर शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर ने सरकार का स्टैंड क्लियर किया है। शिक्षा मंत्री ने कहा कि शिक्षक नियुक्ति नियमावली में जो लोग संशोधन कराना चाहते हैं वो सुन ले। Bihar सरकार की नीति स्पष्ट है। उन्होंने कहा कि जो लोग विरोध में हैं उन्हें नए शिक्षक नियुक्ति नियमावली के समर्थन में खड़ा होना चाहिए। इसका विरोध शिक्षा हित में नहीं है। साथ ही उन्होंने कहा कि Bihar ज्ञान की भूमि रही है, इसको वापस लाना है। सरकार की तरफ से उसी दिशा में कदम बढ़ाया गया है। यदि कोई संगठन आंदोलन का रुख करता तो वह उचित नहीं है। मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट, इन तेरह जिलों में चलेगी लू। patna सहित प्रदेश के तेरह जिलों में गुरुवार और शुक्रवार को लू की चेतावनी जारी की गई है। बुधवार को राज्य के सत्रह जिलों में लू चलने की संभावना है। वहीं मंगलवार को patna का अधिकतम तापमान बयालीस डिग्री सेल्सियस पर पहुंच गया। मंगलवार को purnea, sheikhpura, khagaria और बांका उष्ण लहर की चपेट में रहे। प्रदेश का सबसे गर्म जिला shiekhpura रहा। यहाँ का अधिकतम तापमान बयालीस दशमलव छह डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। राज्य के सोलह जिलों का अधिकतम तापमान 40 डिग्री के पार पहुंच गया था। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार nawada, sheikhpura, बांका, भागलपुर, khagaria और purnea जिला में उष्ण लहर यानी कि लू की चेतावनी है। वहीं 10 और 11 मई को बक्सर, औरंगाबाद, nawada, sheikhpura, Jamui, बांका, भागलपुर, khagaria, purnea और अररिया में लू की चेतावनी दी गई है। इसके साथ ही ग्यारह और बारह मई को राजधानी सहित siwan, बक्सर, औरंगाबाद, sheikhpura, nawada, Jamui, बांका, भागलपुर, khagaria, purnea और अररिया जिले में लू की आशंका जताई गई है। जातिगत जनगणना पर नीतीश सरकार को patna हाईकोर्ट से एक और झटका, जल्द सुनवाई की अपील हुई खारिज। Bihar में जातिगत गणना पर नीतीश सरकार को patna हाईकोर्ट से एक और झटका लगा है। हाईकोर्ट ने नीतीश सरकार के जल्द सुनवाई की अपील को खारिज कर दिया है। अब इस मामले की अगली सुनवाई पहले से ही तय तारीख तीन जुलाई को ही होगी। नीतीश सरकार की ओर से patna हाईकोर्ट में आईए दायर की गई थी। अदालत ने मंगलवार को फैसला सुनाते हुए इसे खारिज कर दिया है। बता दें कि पिछले चार मई को हाईकोर्ट ने अंतरिम आदेश जारी कर Bihar में जातिगत गणना पर रोक लगा दी थी। हाईकोर्ट ने मंगलवार को राज्य सरकार की अपील को खारिज कर दिया है। अदालत का मानना है कि इस केस की जल्द सुनवाई की कोई जरूरत नहीं है। अगली सुनवाई अब पहले से तय तारीख तीन जुलाई को ही होगी। तब तक जातीय गणना पर रोक जारी रहेगी। मणिपुर हिंसा में फंसे एक स्टूडेंट लौटे patna. मणिपुर में हिंसा में फंसे एक स्टूडेंट को लेकर फ्लाइट सुबह ग्यारह बजे patna एयरपोर्ट पहुंची। एयरपोर्ट पर छात्रों का गुलाब देकर स्वागत किया गया। छात्रों को लेने के लिए उनके परिवार के लोग भी एयरपोर्ट पर पहुंचे हुए थे। स्टूडेंट ने कहा कि वहां हालत बहुत खराब थे।
जहां हम रुके थे वहां से थोड़ी दूर पर बमबारी हो रही थी। हम बहुत डरे हुए थे। स्टूडेंट ने Bihar सरकार का शुक्रिया कहा है। जानकारी के मुताबिक आठ बजकर चालीस मिनट में इम्फाल से छात्रों को लेकर फ्लाइट patna एयरपोर्ट के लिए रवाना हुई। ये फ्लाइट करीब ग्यारह बजे patna पहुंची। इसमें से इक्कीस स्टूडेंट झारखंड के थे, जिन्हें बस से रांची भेजा गया। मणिपुर से स्टूडेंट को लाने की पूरी व्यवस्था Bihar सरकार ने की थी। इसे लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने खुद अधिकारियों को निर्देश दिए थे। इम्फाल में कंप्यूटर साइंस से बीटेक फोर्थ ईयर की पढ़ाई करने वाले एक छात्र ने कहा कि वहां हालात अब थोड़े ठीक हो रहे हैं, लेकिन जिस टाइम हमारे कैंपस के बाहर बॉम्बे गन फायर और एक्सप्लोजन हो रहा था, हम लोगों को बहुत डर लग रहा था। पूरे इलाके में धारा 144 लगा दी गई थी, जिससे हमारा कुछ मूवमेंट नहीं हो पा रहा था। हम कैंपस से बाहर भी नहीं निकल पा रहे थे। कैंटीन भी बंद कर दिया गया था, तो खाने की भी दिक्कतें थी। पूरे स्टेट में वाटर क्राइसिस चल रहा है, जिस वजह से पीने का पानी भी खत्म हो गया था। जिंदा रहने के लिए हमने बस जैसे तैसे मैनेज किया। patna में डेढ़ सौ करोड़ की लागत से बनेगा यूनिटी मॉल। Bihar की राजधानी patna में जमीन पर डेढ़ सौ करोड़ की लागत से यूनिटी मॉल के निर्माण होगा। उद्योग विभाग द्वारा इसके निर्माण के लिए स्थानीय हवाई अड्डे पर जमीन चिन्हित कर ली गई है। इस इमारत में प्रदेश के वन जिला वन उत्पाद प्रदर्शित किए जाएंगे। साथ ही एक ही स्थान पर सभी जिला के उत्पाद के लिए एक बाजार मिलेगा। इस यूनिटी मॉल में भारत के विभिन्न जिलों में प्रमुख औद्योगिक और कृषि उत्पाद रखे जाएंगे, ताकि Bihar के उद्यमियों में प्रतिस्पर्धा की भावना पैदा हो। दरअसल इस मॉल में उत्पादों को डिस्प्ले किया जाएगा। इस योजना के पीछे की मंशा है कि Bihar के उत्पादों को देश और दुनिया में पहचान दी जाए। इस मॉल की खास बात यह रहेगी कि यहाँ स्थानीय उत्पादों के अलावा देश के जाने माने उत्पादों को भी रखा जाएगा। Bihar में टैक्स फ्री हो द केरल स्टोरी, गिरिराज सिंह की मांग। भाजपा के वरिष्ठ नेता व केंद्रीय ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री गिरिराज सिंह ने हिंदी फिल्म द केरल स्टोरी को टैक्स फ्री करने की मांग की है। इस बाबत उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को पत्र भी लिखा है। सीएम को लिखे पत्र में गिरिराज ने कहा कि यह एक सामाजिक फिल्म है। समसामयिक मुद्दों पर आधारित यह अत्यंत महत्वपूर्ण फिल्म है। अधिक से अधिक लोग देख सके इसके लिए इस फिल्म को टैक्स फ्री किया जाना जरूरी है। देश के कई राज्यों मसलन यूपी, मध्य प्रदेश में टैक्स फ्री किया जा रहा है। Bihar में अधिक से अधिक जनता इसे देख सके इसके लिए जरूरी है कि केरल स्टोरी को Bihar में भी टैक्स फ्री किया जाए। सीएम से अनुरोध करते हुए कहा कि द केरल स्टोरी को टैक्स फ्री करने के लिए अधिकारियों को निर्देश दे। भाजपा सांसद विवेक ठाकुर ने भी फिल्म को Bihar में टैक्स फ्री करने की मांग की है। Bihar में बाधित हो सकती है स्वास्थ्य सुविधाएं, पारा मेडिकल छात्रों ने आज से हड़ताल जाने पर किया ऐलान। Bihar में बुधवार से सरकारी मेडिकल कॉलेजों और अस्पतालों में स्वास्थ्य व्यवस्था बाधित हो सकती है। दरअसल पारा मेडिकल छात्र संघ ने राज्य भर के सरकारी मेडिकल कॉलेजों और अस्पतालों में अनिश्चितकालीन हड़ताल करने की घोषणा की है।
मंगलवार को पारा मेडिकल छात्र संघ के प्रदेश अध्यक्ष भारत भूषण के अपील पर पीएमसीएच और एनएमसीएच में आक्रोश मार्च निकाला गया और प्रिंसिपल कार्यालय के सामने घंटों नारेबाजी की गई। पारा मेडिकल छात्र संघ आरोप लगाया कि सरकार उनकी मांगों को लेकर गंभीर नहीं है। साथ ही संघ ने अपनी मांगों से जुड़ी अधिसूचना मंगलवार तक जारी नहीं होने पर हड़ताल जाने का ऐलान किया था। संघ ने कहा कि बुधवार से होने वाले हड़ताल की जानकारी सभी जिला के सिविल सर्जन को दे दी गई है। Bihar के स्कूलों में 27 जून तक गर्मी की छुट्टी। Bihar के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों की गर्मी छुट्टी इस बार 6 से 27 जून तक रहेगी। बच्चों को छुट्टी में निजी स्कूल की तरह ही होमवर्क दिया जाएगा। गर्मी की छुट्टी से पहले शनिवार को स्कूल प्रबंधन की ओर से पेरेंट्स मीट की भी आयोजित होगी। इसमें अभिभावकों को बच्चों को दिए गए होमवर्क पूरा कराने के लिए उन पर छुट्टियों के दौरान निगरानी रखने का प्रेरित किया जाएगा। वहीं देखिए, patna के निजी स्कूलों में बच्चों की गर्मी की छुट्टी मई के तीसरे सप्ताह से शुरू हो जाएगी। छुट्टी के दिनों में शहर के विभिन्न स्कूलों में समर कैंप का भी आयोजन किया जाएगा। इसमें बच्चों को इस बार स्पोर्ट्स, कल्चरल इवेंट के अलावा हैंडीक्राफ्ट की भी जानकारी दी जाएगी। समर कैंप के लिए विभिन्न स्कूलों की ओर से 400 से 600 रुपये तक शुल्क लिया जाएगा। patna में 23 सितंबर के बाद नहीं चलेगी डीजल बसें। patna शहरी क्षेत्र, patna नगर निगम एवं दानापुर खगौल तथा फुलवार शरीफ नगर परिषद में चलने वाले सभी निजी डीजल बसों की जगह सीएनजी बसों का परिचालन किया जाएगा। इसके लिए परिवहन विभाग द्वारा डीजल चलित निजी बसों को नए सीएनजी बसों में प्रतिस्थापन के लिए Bihar स्वच्छ ईंधन योजना 2023 के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। patna शहरी क्षेत्र के वायु गुणवत्ता में सुधार के उद्देश्य से patna नगर निगम, दानापुर खगौल एवं फुलवार शरीफ नगर परिषद क्षेत्र की सीमा में 23 सितंबर 2023 के बाद डीजल चलित सिटी बसों का परिचालन प्रतिबंधित किया गया है। वहीं देखिए, Bihar स्वच्छ ईंधन योजना के तहत वाहन के एक्स शोरूम मूल्य का 30 प्रतिशत अथवा अधिकतम साढ़े सात लाख रुपए का अनुदान दिया जाएगा। Bihar में अब हफ्ते में दो दिन चलाए जाएंगे वाहनों का विशेष जांच अभियान। Bihar में हफ्ते के दो दिन वाहनों की फिटनेस जांच के लिए विशेष अभियान चलाई जाएगी। मिली जानकारी के अनुसार शुक्रवार और शनिवार को व्यावसायिक वाहनों का हेलमेट, सीट बेल्ट के साथ फिटनेस और परमिट जांच अभियान चलाया जाएगा। इसके साथ ही मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के तहत कार्रवाई की जाएगी। दरअसल इस दौरान फिटनेस प्रमाण पत्र अपडेट नहीं पाए जाने पर फिटनेस फेल वाहन पर बिना परमिट के तथा बिना हेलमेट सीट बेल्ट के वाहन चलाने वाले वाहन चालकों पर कार्रवाई की जाएगी। वहीं इसके साथ ही रेस ड्राइविंग, नाबालिगों द्वारा वाहन चालन, वाहन प्रदूषण जांच की जाएगी। साथ ही मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के उल्लंघन में चालकों का ड्राइविंग लाइसेंस रद्द करने की भी अनुशंसा की जाएगी। आपको बता दें कि यह अभियान सभी जिलों में जिला परिवहन पदाधिकारी, एमवीआई और एसआई द्वारा संयुक्त रूप से चलाया जाएगा।
के चिड़ियाघर में पहली बार दिखेगा काला चीता। संजय गांधी जैविक उद्यान आए दर्शकों को पहली बार ब्लैक पैंथर यानी काला चीता दिखेगा। यह गुवाहाटी जू से जल्द आने वाला है। यह तेंदुआ की तरह दिखने वाला जानवर है। यह निशाचर प्राणी है जो रात में शिकार और दिन में आराम करता है। पैंथर के अलावा दो हुलोक गिबन और एक मादा गेंडा को भी लाया जाएगा। पैंथर के बदले संजय गांधी जैविक उद्यान से मादा जिराफ बुधनी जाएगी। गुवाहाटी जू से आई टीम बुधनी को ले जाने के लिए चयन कर चुकी है। बुधनी जिराफ के जाने के बाद जू में पांच जिराफ बेचेंगे, जिसमें से दो नर और तीन मादा होगी। वहीं जू अस्पताल जल्द ही हाईटेक होगा। अस्पतालों में जानवरों के गर्भधारण के जांच की सुविधा बहाल होगी। इसके लिए अल्ट्रासाउंड मशीन आएगी। Bihar में पंद्रह साल पुरानी टैक्सी, ट्रक और बस पर बैन, डीजल वाला ऑटो टेम्पो भी बंद। बढ़ते हुए प्रदूषण को लेकर Bihar सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। धर्म की नगरी गया और muzaffarpur स्मार्ट सिटी में पंद्रह साल से पुरानी गाड़ियां नहीं चलेगी। फिलहाल भाड़ा पर चलने वाली गाड़ियों पर यह नियम लागू होगा। दोनों शहरों में आगामी एक अक्टूबर से ऐसे तमाम व्यावसायिक वाहनों को रोड पर निकलने पर रोक लगा दी जाएगी, जिनका रजिस्ट्रेशन पंद्रह साल से ज़्यादा पुराना है। मंगलवार को नीतीश सरकार की कैबिनेट की बैठक में यह फैसला लिया गया है। इन दोनों शहरों के लिए डीजल से चलने वाले तीन पहिया वाहन टेम्पो को लेकर भी कैबिनेट की बैठक में बड़ा निर्णय लिया गया है। डीजल इंजन वाले थ्री व्हीलर को भी रोड से हटाने का निर्णय लिया गया है। गया और muzaffarpur में तीस सितंबर तक ऐसी गाड़ियां चलाई जा सकती है। इसी साल तीस सितंबर के बाद इन पर रोक लगा दी जाएगी। Bihar के सभी शहरों में टेम्पो की संख्या बहुत ज़्यादा है। इनमें डीजल से चलने वाली गाड़ियां अधिक है। इसे देखते हुए कैबिनेट की मीटिंग में यह निर्णय लिया गया है।